दोस्तों रोज कुछ नया सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन पर क्लिक कर दें अगर आप विग्नहरताश्री गडेश के सच्चे भक्त हैं और अपने जीवन में गडपती बपा की ग्रपादरश्टी पाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ओम गण गण पते नमाहा लिख कर ही इस वीडियो की शुरुआत करें हमारा उदेश है कि सबका कल्यार हो आप ही हमारी उदेश में हमारा साथ दिजे और इस वीडियो को अपने फेस्बुक और वाटसअप ग्रुप पर ज़रूर शेयर करें दोस्तों भगवान गड़ेश प्रथम पूज है पिग्न हरता है उन्हीं प्रसन्य करने के लिए कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिन्हें आप आपकी पूजा में जरूर अर्पित करते हैं जब आप घर में आम दिनों में भी पूजा करते हैं तो भी उन चीजों को शामिल करते हैं वे चीजें हैं दूर्वा लालपुष्प मोदक लड़ू ये सब भगवान गड़ेश को अर्पित किया जाता है ताकि वे प्रसन हो लेकिन गड़ेश जी की क्रपा मात्र कुछ पत परिशानियों से मुक्ति पा सकते हैं अब चाहेवा स्वास्त से जुड़ी हो धन की हो खुशियों की हो या कोई मनुरत पूर्ण करना हो दोस्तों भगवान गड़ेश को मंगल मूर्थी कहा जाता है जिनकी क्रपा से सभी कार्य पूर्ण हो जाती हैं उनकी उपासना से हर प्रकार की बाधात दूर हो जाती हैं चाहेवा संतान प्राप्ति की हो शिच्छा की हो या फिर भात्य की हो भगवान गडेश की उपासना से कुंडिली के अशुब योग भी दूर हो जाते हैं आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताएंगे जिसे य यह बहुत सरल उपाय है जो आप आसानी से कर सकते हैं तो आएए जानते हैं उस उपाय को दोस्तों पत्ते कई प्रकार के होते हैं और हर एक पत्ते का एक अलग रंग एक अलग खुश्बू होती है उसकी अलग सुगंध अलग ग्रह से जुड़ी होती है आप पत्तों के रं जब हम उन ग्रहों से जूडे बगते भगवान गडीश को चडहती हैं तो आपके ग्रह मसबोथ होते हैं और उस्ग्रह के सभी दुष्वरभावत दूर होने लगते हैं खास करके भगवान कडेश को अलग पत्ते को मंत्रों के साथ अर्पित करने से मनोवांचित मनोकाम नाप पूर्ण हो जाती है तो आपको करना क्या है कि प्रतेग बुधवार के दिन सुबह इस्नानादि वगेरा करके भगवान गडेश को ये पत्ते शुद्ध जल से साफ कर उन्हें अर्पित कर दें सुबह शाम उनके समक्ष घी का दीपक जलाएं और उनका प्री मोदक उन्हें जरूर भोग लगाएं अब जब भवान गडेश जी के आगे आप घी का दीपक जला कर वहां बैठेंगे तब वे पत्ते आपकी अलग-अलग मनोर्थों को भूर्ण करेंगे आपकी समस्याओं को दूर करेंगे इससे पहले आपको एक बात बता दे आपको एक प्रयोग कर लेना है आपको करना क्या है कि आग का पत्ता यानि कि आकड़ी का पत्ता ले आए और उसे शुद्ध जल से धो दे दोस्तों आकड़ी के जड़ में भगवान गडेश जी का वास होता है जब आकड गड़ेश जी की आक्रती बनती है इसलिए आकड़े के पत्ते का बहुत महत्व है तो आप एक पत्ता आकड़े का लियाए उस पर सिंदूर और एक सिक्का रखकर गड़ेश जी को भेट कर दे ये उपाएं आप घर में भी कर सकते हैं और गड़ेश जी को उनकी सारी प्रीवस पाते कैसे जड़ाने अब हम आपको बताएंगे की कौन सा पत्ता कब चड़ाना है तो आइए गयullen हैं कि आप मनोकामना के लिए कौन सा पत्ता अरपित करें कों किसी प्रकार की नौक्री पाना चाहते हैं चाहे सरकारी हो या प्राइबेट तो आपको बुधवार की दिन भगवान गडेश को कनेर के पुष्प का पत्ता अर्पित करना चाहिए आपको मंत्र विक्टाए नमा इस मंत्र का जब करते हुए नौ या एक सो आठ पत्ते अर्पित करने चाहिए आपको नौकरी संबंधी कोई परेशानी नहीं रहेगी वहीं यदि आप व्यवसाय से हैं और आप चाहते हैं कि आपका कारे आगे बढ़े उन्नती करे तो आपको केतिकी का नौ या एक सो आठ पत्ते लेकर भगवान को चढ़ाना है और मंत्र बोलना है इस मंत्र का जाप करते हुए आपका नेर का पत्ता जबाएं आपका व्यापार उन्नती करेगा यदि आपके जीवन में धन की समस्या अधिक है धन नहीं आ रहा यदि आता भी है तो बचता नहीं है आप चाहते हैं कि गड़्पति पपा के अशिर्वास से आपका घर धन धाने से भरा हो तो आप बुधवार के दिल आकड़ी का पत्ता ले आएं यानि की आग का पत्ता और उसी शुद्ध जलसी धोकर साफ कर ले और भगवान गड़ेश को एक एक करके नौ यह 108 पत्ति अर्पित करते हुए मंत्र बोले इससे आपकी धन संबंधी परिशानी दूर होगी और धन का लाब होगा जदि आपको स्वास्त संबंधी ज़्यादा परिशानी है आप स्वास्त की कारण परिशान है तो आपको एक काम करना है बेल का पेड कहीं आसपास होगा वहाँ जिल नौ यह 108 पत्ति तोड़ कर लियाए और जो बेल का पत्ता है उसे ओम लंबो दरायना महा इस मंत्र को बोलते हुए एक एक पत्ते को भगवान गडिश को चढ़ाते जाए आपकी स्वास्त से जुड़ी समस्याद दूर हो जाएगी बहीं आज के जमाने में लोगों को रेदय से जुड़ी समस्याद बहुत हो रही है रेदय रोख हो रहा है या फिर बहुत ही गभीर समस्याद हो रही है ऐसे में आप 9-108 अरजुन का पत्ता ले ले और एक एक पत्ता अरपित करते हुए बोले उम कपिला ये नमहा उससे आपको लाब होगा बही यदि आपकी कुंडली में शनी देव भी पूरा दे रही है आपके उपर शनी की साढ़े साती है धैया है कुंडली में शनी सही नहीं है तो आपको बुधवार के दिन शमी का पत्ता ले आना है और मंत्र बोलना है इस मंत्र का जाब करते हुए 9 ये 108 पत्ते अर्पित करते आपको शनी दोश्ते राहत मिलेगी यदि आप उच्चिपत की प्राप्ती चाहते हैं यानि की सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं या नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं तो आपको भरंगराश का पत्ता ले आना है आपने ये पत्ता देखा होगा छोटी छोटे सफेद पुश्प उसमें लगे होते हैं इस पत्ती को अर्पित करते हुए आपको मंत्र बोलना है ओम गड़ा धीशा ये नमहा इस मंत्र का जाप करते हुए कम से कम नौ या 108 पत्ती आपको अर्पित करने हैं इस मंत्र का जितना चाहें उतनी बार जाप करें कम से कम पाच बार तो जरूर करें या जितने पत्ते आप ने अर्पित किये हैं उतनी बार करें यदि आपके कारे में बार बार बाधा आ रही है आपका कारे नहीं बन रहा समस्याइं आ रही है घर नहीं बन पा रहा या विवाह नहीं हो रहा तो ऐसी अन्य कोई भी समस्या अगर आ रही है तो आप बेल के पत्ते को 9 या फिर 108 बार गड़ेशी को अर्पित करें और मंत्र इस मंत्र को बोलते हुए 9 या 108 पत्ते चढ़ा दे आपकी समस्या जरूर पूर्ण होगी संतान प्राप्ति के लिए भी आप या तो 9 या 108 पील पत्र के पत्ते अर्पित करें हर एक पत्ते को अर्पित करती समय आपको ये मंत्र बोलना है इससे आपको संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा यदि आप जीवन में मान समान यश्की प्राप्ति चाहती है तो आपको देश पत्ता अर्पित करना चाहिए और मत्र बोलना चाहिए ओम चदुर्दोत हैना महा इस मनत्र का जाप करते हुए 9 या 108 पत्ते अर्पित करें अब आपने आज तो इन पत्तो को अर्पित कर दिया लेकिन अब उन पत्तो का होगा क्या तो आप अगले दिन यानि की गुरवार के दिन इन इन पत्तों को लेकर किसी पवित्र मिट्टी वगेरा में दबा दे अगर आपकी नौकरी नहीं लग रही या व्यापार में कोई तरक्की नहीं हो रही या आप दूसरी किसी प्रकार की मुश्किल में हैं तो आप एक छोटा सा काम करें जावित्री के फूलों को हर दिन भगव कि उद्य हो जाएगा तो बस इन पत्तों को हर बुधवार के दिन फक्वान गडेश के चर्णों में चठा दे आपको सकारात्मक प्रभावत देखने को मिलेगा आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और भी जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिखने वाली वीडि जै श्री कडेश ओम गन गनपती नमा